प्रतिकात्मत प्रामानिक प्रयत्ना है सुना है दिल्ली को मराठी समझ मेने आती है मोदीजी आपको हमारी गुचारी से है आप मत आए महाराष्ट्रा में मत आए महाराष्ट्रा की किसान को आप मारने पे उत्रे है उसको मरने पे छोड़ दिया है फिर आप क्यों आ रहे हैं क्योंकि अब हमें घिन आ रही है इस सरकार से क्या हम सरकार का हिस्सा नहीं है क्या हम इस देश के नागरीक नहीं है अगर है तो क्यों हमें सस्ते में जीना पड़ रहा है सब चीजे महंगी है संसार में रोज लगने वाली जो चीजे है वो सब महंगी है क्यों हमारे जो किसान भाईयों के उपाज है उपज है उसको क्यों सस्ते में लेना चाहते हैं हमें ना सिक्षा सस्ते में मिलती है ना कोई अरोग्य सस्ते में मिलता है कुछ भी सस्ते में नहीं मिलता है फिर हमारी प्याज आपको क्यों सस्ते में लगती है 30 रुपया बहुत बड़ा रेट है अगर 30 रुपया बहुत बड़ा रेट है, तो सुनिए, 30 रुपय में कुछ भी नहीं मिलता, कुछ भी नहीं, फिर हम 10 रुपय में प्याच क्यों बेचें, आपके इस नाफेड के डिसिजन की बज़े से, नाफेड में 38 रुपय में प्याच खरीदना शुरू किया, 8 दिन में नाफेड आज 15 रुपय में प्याच करीद रहे, 15 में क्या मिलता है देश में, बोलिए क्या मिलता है, क्या प्याच essential है, जिवन आवश्यक है, नहीं है, फिर भी उसको आप 15 रुपय में बेचने में, क्यों हमें यहाँ पर मजबूर करे हो, यह मजबूरी अच्छी नहीं है सिर्फ आपकी एक गलती है, इसकी बज़े से हम किसान किसान नहीं रहना चाते है, कुछ तो भी अलग हम करेंगे, क्या करेंगे पता नहीं, लेकिन हमारा जिसमें ट्रेनिंग है, वो खाली खेती का है, किसानी का है, हम वहाँ के अच्छे बली राजा है, फिर हमें क्यों बल प्रतिष्टा धुड़ीत मिलोते अमचा दारा और नोटीसा चिटकाउन जाते अमचा जालेले नुकसान भरूंद्या 2000 कोटी रुपे 17 दिउसा अमचा नुकसान जालेला है प्रचंड कांदा देशाला पुरवनार या जिल्याला यहोड़ दुरलक्षी ठेऊना काना हा जिल्ला जगभरा मदे तुमचा साथी समाधान कारक उत्पन देऊन परकिया चलन सुद्धा देतो 30 लाख लोक बेरोजगार जाली है फक्त शेती चा बाहर ची जो मुंबई परेंत पोड जातो तीथ 30 लाख लोक बेरोजगार जाली यहोड़ा मोटा प्रचंड व्यवसाए हाँ तुमी धुलिसका मिलावतात अब प्रश्ण यानि मित्ताना आये एका रातरीत 800 कोटी आनी 17 दिवसात 12 कोटी आशे 2000 कोटी तुमचा ग्रामचा घेणाए ते 2000 कोटी ठेवा आनी मग नाशकात पाई ठेवा ही विणनती